हे गाइस, ये मेरे पास है एक seven seven five D C motor. इस वाले मोटर को मैं काफ़ी दिन से प्रोजेक्ट बनाने के लिए यूज़ में ले रहा हूँ। तो अब इसमें प्रॉब्लम ये आ रही कि जो यहाँ पर बुश होता है ना, ये घिस घिस कर इसका होल बड़ा हो चुका है, तो मोटर जो है काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है, आवाज़ भी कर रहा है। और जो शाफ्ट होता है इस टाइप से आगे पीछे होता है, तो प्रोजेक्ट बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा अब दिक्कत हो रहा है इस मोटर से। तो आज मैं इस मोटर को आपको रिपेयर करके दिखाऊंगा। आपके पास भी इस टाइप का मोटर होगा तो आप भी रिपेयर कर लोगे। और इस वाले मोटर को मैं आज bearing वाला बनाकर दिखाऊंगा। मार्केट में वैसे bearing वाला मोटर मिलता है, लेकिन उसका प्राइस ना बहुत ज़्यादा हाई होता है। ऑनलाइन में लगभग चार सौ से पाँच सौ रुपये के bearing वाला मोटर मिलता है, लेकिन गाइस हम इसमें ओनली तीस रुपये ही खर्च करके इस वाले मोटर को bearing वाला मैं आपको बनाकर दिखाने वाला हूँ। और गाइस आजकल ना मार्केट में duplicate seven seven five motor भी मिल रहा है, तो उस मोटर को कैसे पहचानें और ओरिजिनल मोटर को कैसे खरीदें, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कंप्लीट देखना और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो गाइस अब इस नॉर्मल वाले मोटर को bearing वाला बनाते हैं। इस seven seven five D C motor में bearing लगाने के बाद इस मोटर का लाइफ जो है ना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाने वाला है और साथ ही साथ जो ये प्रॉब्लम होता है शाफ्ट के आगे पीछे होने का, ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा और मोटर काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलेगा। मैंने और भी dc motor का बूश चेंज करके bearing लगाया हुआ है, तो यहाँ पर देख सकते हो ये पाँच सौ पचपन dc motor का बूश है। इसका हालत देख सकते हो, इसका होल तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है, टेढ़ा मेढ़ा भी हो गया है। दोस्तों इस सात सौ पचहत्तर dc motor में bearing फिट करने से पहले हम इस मोटर को खोलना होगा। तो पीछे में आप देख सकते हो छोटा छोटा लॉक लगा होता है, तो इन लॉक को हमें कट करना होगा या फिर प्लायर की मदद से आप निकाल सकते हो, लेकिन इसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता है, इसलिए मैंने छोटा सा जुगाड़ बना लिया है। देख सकते हो मैंने ड्रिल मशीन में कटर ब्लेड जो है लगा दिया है, तो उसकी मदद से मैं लॉक को अच्छे से कट कर लेता हूँ। और गाइस अगर आप ये ड्रिल मशीन बनाना चाहते हो तो आप भी बना सकते हो। सात सौ पचहत्तर dc motor से मैंने भी बनाया है। दो साल पहले मैंने इस ड्रिल मशीन को बनाया था, अभी भी काफ़ी मस्त तरीके से काम करता है। तो इसका मेकिंग वीडियो देखना चाहते हो तो आई बटन पे मैंने लिंक दे दिया है, बाद में देख लेना। यहाँ पर guys seven seven five D C motor को खोल दिया है मैंने। यहाँ पर आप देख सकते हो ये seven seven five D C motor का आर्मेचर कितना ज़्यादा छोटा साइज का है। ये डुप्लीकेट मोटर निकला। ओरिजिनल मोटर का आर्मेचर कुछ इतना बड़ा होता है, लगभग दो गुना बड़ा होता है। इस टाइप का duplicate seven seven five D C motor आजकल मार्केट में काफी ज्यादा बिक रहा है। तो इस वाले मोटर को कैसे पहचानना कि ये ओरिजिनल मोटर है या फिर डुप्लीकेट मोटर है, ये सभी मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। इसमें कौन कौन से पहचान होता है जिसकी मदद से हम ओरिजिनल और डुप्लीकेट मोटर का पता लगा सकते हैं, तो सभी इस वीडियो में मैंने बताया हुआ है, तो वीडियो को कंप्लीट देखना। दोस्तों अब इस मोटर के बॉडी से मैं बूश को बाहर निकालने वाला हूँ, तो इसके लिए मैं एक बोल्ट का यूज करूंगा और इसे इस टाइप से रखने के बाद हथौड़े की मदद से मैं इसे ठोक देता हूँ, तो पीछे से बूश जो है बाहर निकल जाएगा। आप देख सकते हो कुछ इतना बड़ा इसमें बूश लगा हुआ है और यहाँ पर देख सकते हो निशान इसमें भी घिसने का पड़ चुका है। इस वाले बूश के बदले यहाँ पर कौन सा नंबर का bearing लगेगा, उसका साइज वगैरह कितना होगा, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरे पास है bearing वाला seven seven five D C motor. दोनों मोटर का डायमीटर सेम ही है, सेम ही आकार का है। तो यहाँ पर जो bearing का नंबर है मैं आपको दिखाता हूँ, छह सौ पच्चीस डबल जेड नंबर का यहाँ पर bearing लगा हुआ है। इसका आउटर डायमीटर मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ, देख सकते हो सत्रह पॉइंट तीन मिलीमीटर का यहाँ पर जो है bearing लगा हुआ है। और एक और मैं आपको दिखाता हूँ जो बुश वाला मोटर था इसका भी सेम ही डायमीटर है। इस वाले मोटर में भी सेम नंबर का bearing आसानी से लग जाएगा। वैसे गाइस मार्केट में एक और टाइप का बुश वाला मोटर मिलता है, ये भी seven seven five D C motor है, लेकिन इसमें जो बुश लगा है ना इसका साइज काफी ज्यादा छोटा है, आप देख सकते हो। मैं आपको डायमीटर चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो फोर्टीन पॉइंट सेवन मिलीमीटर का यहाँ पर इसका डायमीटर है, काफी ज्यादा छोटा है। इसके साइज का bearing नहीं मिलता है मार्केट में, इसलिए गाइस अगर आपके पास इस टाइप का मोटर है तो आप उसमें bearing नहीं लगा पाओगे। अगर आपके पास इस टाइप का बड़ा बुश वाला मोटर है ना तो आप इसमें आसानी से छह सौ पच्चीस डबल जेट नंबर का bearing लगा सकते हो। गाइस ये रहा मेरा bearing का कलेक्शन। मेरे पास अलग अलग साइज का काफी सारा bearing है। तो seven seven five D C motor में ये वाला bearing लगेगा छह सौ पच्चीस डबल जेट वाला। इन सभी bearing को मैंने ऑफलाइन मार्केट से खरीदा है, तीस रुपए पर पीस के हिसाब से मुझे मिला है। वैसे आप इसे अमेज़न से भी खरीद सकते हो, मैंने बाय लिंक कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। गाइस दोनों का साइज आप देख सकते हो बराबर ही है, तो आसानी से मोटर में फिट हो जाएगा। तो bearing को अंदर लगाने से पहले गाइस इसमें जो मैग्नेट लगा है ना इसे निकालना पड़ेगा। तो लकड़ी के ऊपर मैं इसे ठोक ठोक कर बाहर की ओर निकाल लेता हूँ। मैग्नेट को बाहर निकालने के बाद अब जो bearing है उसे बीच वाले होल में मैं इस टाइप से डाल करके अच्छे से सेट कर लेता हूँ। इसे अंदर में फिट करने के लिए मैं एक बोल्ट का यूज़ करूँगा और bearing को अंदर की ओर ठोक दूंगा। गाइस ये देखो काफ़ी बढ़िया से bearing यहाँ पर फिट हो चुका है। अब जो मैग्नेट पहले हमने निकाला था उसे वापस यहाँ पर लगा दूंगा मैं। दोस्तों अगर आप normal seven seven five D C motor को हाई स्पीड वाला बनाना चाहते हो तो मैंने वीडियो को बना रखा है, वीडियो का लिंक मैंने कमेंट में दे दिया है। तो उस वीडियो को देख करके आप आसानी से seven seven five D C motor का स्पीड बढ़ा सकते हो। पाँच सौ पचपन मोटर का भी स्पीड कैसे बढ़ाते हैं उसका भी मैंने वीडियो बना रखा है। अब दोस्तों जो आर्मेचर है इसे मैं bearing के अंदर अच्छे से लगा देता हूँ। bearing में जो होल दिया है वो फाइव एम एम का है और मोटर का शाफ्ट भी फाइव एम एम का है, तो आसानी से यहाँ पर फिट हो जाएगा। थोड़ा ठोकना पड़ेगा तो इसलिए मैं यहाँ पर लकड़ी की मदद से यहाँ पर ठोक देता हूँ अच्छे से। और ये देखो मोटर का शाफ्ट काफ़ी बढ़िया से यहाँ पर फिट हो चुका है। तो फटाफट से इसका पीछे वाला कैप भी मैं लगा लेता हूँ। इसको लगाने के लिए मैंने इस टाइप का एक छोटा सा चाबी बना लिया है साइकिल स्पोक की मदद से। तो इसे इस टाइप से यहाँ पर पीछे से घुसाना है और रोटेट करना है, तो इसका जो कार्बन ब्रश है इस टाइप से फैल जाता है। ये वाला ट्रिक काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, तो आप कोई भी dc motor repair करो आप इस टाइप का चाबी बना सकते हो और काफ़ी अच्छे से इस पीछे वाले ढक्कन को यहाँ पर फिट कर सकते हो। बहुत ही आसानी होता है इससे। कैप को लगाने के बाद एक बार घुमा कर देख लेना है शाफ्ट को। यहाँ पर मेरा मोटर काफ़ी ज़्यादा हार्ड चल रहा है तो मैं पीछे से इसे प्लायर की मदद से ठोक देता हूँ। इस टाइप से चारों ओर इसे ठोक देना है, तो इससे ये मोटर का शाफ्ट अच्छे से बैलेंस हो जाएगा और काफ़ी अच्छे से स्मूथ चलेगा। मैं आपको चलो इसको चलाकर दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हो एकदम बढ़िया तरीके से चल रहा है मोटर। अब दोस्तों इसके अंदर पहले जैसे पीछे में लॉक लगा था ना उसी टाइप का हमें फिर से इसमें लॉक बनाकर लगाना होगा, नहीं तो मोटर में जब प्रेशर पड़ेगा तो इसका पीछे का ढक्कन फिर से खुल सकता है। तो इसलिए मैं ज्वेलरी सॉ की मदद से चार पीछे में छोटा छोटा कट मार दूंगा। तो गाइस देख सकते हो इस टाइप से छोटा छोटा यहाँ पर मैंने कट लगा दिया। अब मैं पहले की तरह इसे अंदर की ओर मोड़ देता हूँ ठोक ठोक कर।
इस टाइप से आप भी पीछे में लॉक लगा सकते हो। अब मोटर के शाफ्ट में प्रेशर पड़ने पर ये पीछे से खुलेगा नहीं। तो गाइस आप पीछे में थोड़ा सा ऑयल वगैरह लगा देते हैं ताकि मोटर जो है स्मूथ चले। पीछे में बूश लगा होता है तो वहाँ पर ऑयल लगाना जरूरी है, आप bearing में भी लगा सकते हो। तो चलो गाइस अब मोटर को मैं आपको चला कर दिखाता हूँ। इससे पहले मैं इसमें ड्रिल चक भी फिट कर देता हूँ और देख सकते हो गाइस काफ़ी बढ़िया तरीके से हमारा मोटर एकदम स्मूथ तरीके से चल रहा है। दोस्तों आप भी normal seven seven five D C motor को bearing वाला बना सकते हो, बस तीस रुपये इसमें खर्च होता है और काफ़ी अच्छे से मोटर वर्क करता है। इसका अब लाइफ काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है bearing लगाने के बाद। तो इससे आप काफ़ी सारे प्रोजेक्ट बना सकते हो, जैसे कि angle grinder, drill machine, wood cutter machine और भी काफ़ी सारे प्रोजेक्ट में आप इसका यूज़ कर सकते हो। काफ़ी बेहतरीन मोटर बन चुका है। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा seven seven five D C motor original है और फेक है, तो ये कैसे पता लगाना है, चलो मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले गाइस अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो। दो हज़ार लाइक का टारगेट है तो दो हज़ार लाइक इस वीडियो पर जल्दी से कंप्लीट कर दो। आप वीडियो देखते हो लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हो तो वीडियो को जल्दी से लाइक करो। तो अब चलो मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा मोटर ओरिजिनल है और कौन सा डुप्लीकेट है। अभी मेरे हाथ में ये दोनों मोटर है ना, ये दोनों डुप्लीकेट मोटर है। तो अब मैं आपको ओरिजिनल मोटर दिखाता हूँ। ये देख सकते हो bearing वाला ओरिजिनल मोटर है। तो इसके साथ हम कंपेयर कर कर देखेंगे डुप्लीकेट मोटर को क्या क्या डिफरेंस मिलता है। ये वाला मोटर डुप्लीकेट मोटर है, लेकिन गाइस दोनों मोटर का आप देख सकते हो साइज सेम ही है, लेकिन गाइस देखने में ही पता चल जाता है कि कौन सा मोटर डुप्लीकेट है और कौन सा ओरिजिनल मोटर है। आप देख सकते हो जो ओरिजिनल मोटर है वो काफ़ी ज़्यादा हेवी ड्यूटी दिखाई दे रहा है और जो फेक वाला मोटर है वो काफ़ी नोकल सा दिखाई दे रहा है। और एक और डिफरेंस मैं आपको दिखाता हूँ शाफ्ट का। शाफ्ट इसका काफ़ी ज़्यादा लंबा है, देख सकते हो डुप्लीकेट वाला मोटर का। और पीछे में जो बुश लगा होता है ना, यहाँ पर जरा सा भी शाफ्ट एक्स्ट्रा बाहर नहीं निकला होता है। अब दूसरा डिफरेंस दिखाता हूँ। यहाँ पर देखने से ही मालूम चलता है जो ऊपर मैग्नेटिक कवर लगा है ना, इसके साइज में डिफरेंस है, देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा छोटा है और ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है ओरिजिनल वाला का। और इसका क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, मोटा सीट से बना है, जबकि डुप्लीकेट मोटर का जो ये मैग्नेटिक कवर है काफ़ी ज़्यादा पतला सीट से बना है, आप देख सकते हो। तो इसका साइज काफ़ी ज़्यादा छोटा है क्योंकि अंदर में जो आर्मेचर लगा है ना वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है और मैग्नेट भी छोटा है, इसलिए छोटा कवर लगा है इस डुप्लीकेट मोटर में। अब मैं आपको तीसरा डिफरेंस दिखाता हूँ आर्मेचर का। आर्मेचर को कैसे पता लगाना है कि कौन सा ओरिजिनल आर्मेचर है और कौन सा डुप्लीकेट आर्मेचर इसमें लगा हुआ है। बिना खोले मैं आपको बताता हूँ इसमें चेक करने का तरीका। आप इस टाइप का कोई पतला सा चीज़ ले सकते हो, रिफिल वगैरह, या फिर आप सिरेंज भी ले सकते हो। तो इसे अंदर की ओर इस टाइप से डालना है होल के अंदर और आर्मेचर को पूरा टच करना है इस टाइप से। तो देख सकते हो सिरेंज कुछ इतना अंदर तक चला है, यानी गाइस इसमें डुप्लीकेट वाला आर्मेचर लगा हुआ है, छोटा सा आर्मेचर लगा हुआ है। जबकि ओरिजिनल मोटर का मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर घुसा करके, तो इसमें भी मैं आर्मेचर को टच करता हूँ तो देख सकते हो गाइस बस इतना ही अंदर गया है। यानी गाइस इसमें जो है ना अच्छा वाला यानी ओरिजिनल वाला आर्मेचर इसके अंदर लगा है कुछ इतना बड़ा। तो जिसका आर्मेचर बड़ा होगा उसमें पावर भी काफ़ी ज़्यादा होगा और जिसका आर्मेचर छोटा है वो कम पावर का मोटर होगा।
तो इस टाइप से गाइस आप बिना खोले seven seven five D C motor में ओरिजिनल आर्मेचर लगा है कि नहीं वो पता लगा सकते हो। अब मैं आपको चौथा डिफरेंस दिखाता हूँ। इन सभी मोटर में वेट का भी डिफरेंस होता है, तो अभी मैं इसे तौल कर भी दिखाने वाला हूँ। ये डुप्लीकेट मोटर है और ये दोनों ओरिजिनल मोटर है। ये बुश वाला ओरिजिनल मोटर है और ये bearing वाला ओरिजिनल मोटर है। तो इन सभी का आप वेट चेक करके मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले वो डुप्लीकेट मोटर का बारी। तो यहाँ पर देख सकते हो इस मोटर का जो वेट निकल कर आया है दो सौ सैंतालीस ग्राम। तो ये डुप्लीकेट मोटर है। अब चलो ओरिजिनल मोटर का चेक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं बुश वाला का ओरिजिनल मोटर चेक करके दिखाता हूँ। ये वाला देख सकते हो गाइस, इसका वेट निकल कर आया है दो सौ छियालीस ग्राम। तो जो बुश वाला मोटर लेते हो ना तो उसका वेट होना चाहिए दो सौ अस्सी ग्राम से लेकर के तीन सौ ग्राम के बीच में होना चाहिए बुश वाला मोटर का वेट। अब चलो bearing वाला का चेक करके मैं आपको दिखाता हूँ इसका वेट कितना होता है। इस वाले मोटर का वेट निकल कर आया है तीन सौ पैंतीस ग्राम। तो गाइस bearing वाला ओरिजिनल मोटर लेते हो ना तो उसका वेट होना चाहिए तीन सौ ग्राम से तीन सौ चालीस ग्राम के बीच में, तब वो ओरिजिनल मोटर होगा। और I hope मैं आपको जो जो आपको ट्रिक बताया, जो जो डिफरेंस बताया उसको ध्यान में रखकर ही इस बार dc motor खरीदना। वैसे आप original seven seven five D C motor bearing वाला खरीदना चाहते हो ना तो मैंने बाय लिंक कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अमेज़न से आप खरीद सकते हो ओरिजिनल वाला मोटर। दोस्तों अगर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक आ चुके हो ना तो आपका नाम क्या है मुझे कमेंट में भी लिख कर बताना। और गाइस आपके लिए बोनस भी है इस वीडियो में। जो seven seven five D C motor होता है ना, इसका शाफ्ट कई टाइप का आता है, देख सकते हो ये पूरा गोल्ड है और एक और होता है जिसमें आधा कट लगा होता है। तो इस टाइप से अगर आपके पास कट वाला मोटर है ना तो इसमें कई बार प्रॉब्लम होता है। फैन ब्लेड लगाते समय या फिर ड्रिल चक वगैरह लगाते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेट करता है इसकी वजह से और सही से नहीं लग पाता है। इस आधा कट वाले शाफ्ट को कैसे पूरा गोल करना है चलो मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए आपको साठ वाट का सोल्डिंग आयरन की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर पच्चीस वाट या पैंतालीस वाट का सोल्डिंग आयरन काम नहीं करेगा, आपको साठ वाट का ही लेना होगा। तो यहाँ पर गाइस मोटर के शाफ्ट मैंने काफ़ी सारा आपको सोल्डिंग कर देना है, पूरा यहाँ पर भर देना है, जो गैप है उतना को पूरा भर देना है। इस टाइप से गाइस यहाँ पर मैंने काफ़ी सारा सोल्डिंग कर दिया। अभी हमें इसे एक बरोबर करना होगा, इसे लेवल में करना होगा। तो इसलिए गाइस मैं इसे चालू करके रेती की मदद से इसे घिस देता हूँ। जो भी ऊपर नीचे यहाँ पर सोल्डिंग हुआ है ना वो सभी एक लेवल में हो जाएगा और मोटर के साथ एकदम स्मूथ तरीके से चलेगा। तो फटाफट से मैं इसे घिस करके एकदम गोल कर लेता हूँ। तो गाइस देख सकते हो मैंने काफ़ी बढ़िया से यहाँ पर घिस करके जो सोल्डिंग वायर था ना अच्छे से यहाँ पर घिस करके राउंड कर लिया है। तो अब मोटर जो है यूज़ करने के लिए रेडी है। तो आप इसे फैन ब्लेड में लगाओ, ड्रिल चक में लगाओ या फिर किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ करो, अब ये अच्छे से वर्क करेगा, देख सकते हो। I hope दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा seven seven five D C motor खरीदते समय। तो वीडियो को लाइक कर दो। और गाइस अगर आप seven seven five D C motor से ड्रिल मशीन बनाना चाहते हो तो ये रहा वीडियो का लिंक, इस पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हो। अगर आप seven seven five D C motor को हाई स्पीड वाला बनाना चाहते हो तो ये रहा वीडियो का लिंक, इस पर क्लिक करके आप स्पीड बढ़ा सकते हो मोटर का। तो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, bye.